Hello everyone, welcome back to Nursing Elite. आज की वीडियो होने वाली है anatomy and physiology for MPCHO। तो mp CHO का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग Physiology और Anatomy दोनों का वेटेज है पाँच पाँच नंबर, यानी कि कुल मिला के दस नंबर, तो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है वो। लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I would like to share two things. सबसे पहले तो big big thanks to everyone, because आपने जो पिछली वीडियो है मेरी स्किल बेस्ड एमसीक्यूज़ की, उसको काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया, काफ़ी ज़्यादा उसको सपोर्ट किया और काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट्स भी आए उस वीडियो पे, तो उसके लिए थैंक यू वेरी मच। और दूसरी चीज़ ये कि इस वीडियो में मैंने ट्राई किया है कि मैं Anatomy के लगभग हर एक सिस्टम को इनकॉर्पोरेट कर रहा हूँ, बट फिर भी एक वीडियो में सब कुछ बताना इतना ईजी नहीं होता। बट uh, मैंने कंटेंट बहुत कम लिखा है, but I will try to कि मैं एक्सप्लेन uh, पूरा करूँ आपको जो भी जितना भी मेरी नॉलेज में है। So let's start the video. सबसे पहले हम बात करते हैं इंटेग्यूमेंट्री सिस्टम की। इंटेग्यूमेंट्री सिस्टम एक हिसाब से कहा जाता है, इंटेग्यूमेंट का मतलब ही है बॉडी को प्रोटेक्ट करने वाला। तो प्रोटेक्ट कौन करता है हमारी बॉडी को? वो करती है स्किन, और स्किन को जो है दूसरा नाम है स्किन का, दैट इज़ क्यूटेनियस मेम्ब्रेन। तो अब हमारी जो स्किन है उसकी दो लेयर्स होती हैं, एक होती है एपिडर्मिस और एक होती है डर्मिस। वैसे बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं कि हाइपोडर्मिस भी स्किन की लेयर है, जबकि ऐसा नहीं है। हाइपोडर्मिस का मतलब है बिलो डर्मिस, पर वो स्किन की लेयर नहीं है। तो अब यहाँ पे मैंने क्वेश्चन जो लिखा है that is outer most layer of skin. तो आउटर मोस्ट लेयर जो स्किन की है वो है एपिडर्मिस, और एपिडर्मिस के जो नीचे है दैट is dermis, और डर्मिस के बाद जो सबक्यूटेनियस टिश्यू की लेयर है उसको कहा जाता है hypodermis, which is not the part of skin. उसके बाद है colour of skin is due to the presence of. तो जो स्किन का कलर है वो मेलानिन की प्रेजेंस से होता है, और मेलानिन के भी काफ़ी सारे टाइप्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है largest organ of the body. तो इसमें भी बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। लार्जेस्ट ऑर्गन बॉडी का स्किन है, लार्जेस्ट ऑर्गन स्किन है। और साथ में एक और चीज़, अगर आपसे पूछा गया है largest internal organ, then it would be liver. अगर इंटरनल ऑर्गन्स में लार्जेस्ट पूछा है तो लिवर आंसर होगा। अगर लार्जेस्ट ग्लैंड पूछा है देन, देन अगेन वो लिवर होगा। बट अगर आपसे सिंपल पूछ रखा है which is the largest organ of the body, then it would be skin. उसके बाद आता है कि most of the heat loss body के कौन से पार्ट से होता है, तो अगेन वो स्किन से होता है। वैसे तो हीट लॉस के कई तरीके हैं, यूरिन के थ्रू हीट लॉस होता है, फीसेस से हीट लॉस होता है, लंग्स के थ्रू जब हम एक्सहेल करते हैं तब अगेन हीट लॉस होता है, बट जो maximum amount of heat loss है दैट अकर्स थ्रू स्किन। उसके बाद है कि मेलेनिन जो है वो कौन स्क्रीट करता है, तो उसको स्क्रीट करते हैं हमारे मेलेनोसाइट्स। उसके बाद है कि जो एपिडर्मिस है वो थिक, सबसे ज़्यादा थिकेस्ट कहाँ पे होती है, तो वो होती है पाम ऑफ हैंड्स और सोल्स ऑफ फीट। तो ये दोनों ही आपको याद रखने हैं। पाम ऑफ हैंड पे भी थिकेस्ट होती है और सोल ऑफ द फीट पे भी थिकेस्ट होती है। इसके अलावा जो मैंने नहीं लिखा है, अगर स्किन के बारे में बात करें तो स्किन जो है वो विटामिन डी सिंथेसिस में हेल्प करती है, बॉडी की प्रोटेक्शन तो करती ही है, साथ में अगेन हीट लॉस में हेल्प करती है, इंजेक्शन हम स्किन के थ्रू देते हैं तो एब्जॉर्प्शन में हेल्प करती है। That's all about skin. बात आ जाता है एंडोक्राइन ग्लैंड। तो सबसे पहले तो एंडोक्राइन सिस्टम। तो एंडोक्राइन सिस्टम का मतलब ही यही है कि वो डायरेक्टली अपनी सिक्रीशंस को ब्लड में सिक्रीट करते हैं, डायरेक्टली टू ब्लड। अब कई बार हमसे क्या पूछा जाता है कि which glands have duct, exocrine या एंडोक्राइन। तो इसमें भी काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक ईजी ट्रिक बताती हूँ कि जब हम एंडोक्राइन लिखते हैं, एंडोक्राइन, तो एंडोक्राइन की स्पेलिंग में एक एन आ रहा है और एक ओ आ रहा है, मतलब नो। तो एंडोक्राइन हैज़ नो डक्ट। तो डक्ट किसके पास होते हैं? एक्सोक्राइन के पास। और एंडोक्राइन क्या करते हैं? अपनी सिक्रीशन को डायरेक्टली ब्लड में सिक्रीट करते हैं। तो अब हम क्वेश्चंस देख लेते हैं। Oxytocin is secreted by posterior pituitary. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड है उसकी वैसे तो तीन लोब्स हैं, एंटीरियर पिट्यूटरी, पोस्टीरियर पिट्यूटरी और इंटरमीडिएट पिट्यूटरी। लेकिन जो इंटरमीडिएट पिट्यूटरी है उसके बारे में अभी इतनी स्टडीज़ हुई नहीं है, उसका फंक्शन एग्जैक्टली पता नहीं है। तो हम दो को ही कंसीडर करते हैं, that is anterior and posterior. उसमें जो एंटीरियर लोब है वो हार्मोन को प्रोड्यूस करती है, प्रोड्यूस भी करती है और स्क्रीट भी करती है। लेकिन जो पोस्टीरियर लोब है वो प्रोड्यूस नहीं करती, वो सिर्फ स्क्रीट करती है। वो क्या स्क्रीट करती है? ऑक्सीटोसिन और साथ में एडीएच यानी कि एंटी डायूरेटिक हार्मोन। अब वो स्क्रीट करती है, प्रोड्यूस नहीं करती, तो प्रोड्यूस कौन करता है? तो ये जो दोनों हार्मोन है ऑक्सीटोसिन और एडीएच, उनको प्रोड्यूस करता है हमारा हाइपोथैलेमस। तो अगर आपसे कहा जाए कि ऑक्सीटोसिन is produced by, तो ऑफकोर्स आंसर होगा हाइपोथैलेमस। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए secreted by, then it would be posterior pituitary, क्योंकि पोस्टीरियर पिट्यूटरी क्या करता है, उसको स्टोर करके रखता है। ऑक्सीटोसिन का काम सबको पता है, यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस में हेल्प करता है, ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ, ये बेबी के बर्थ में हेल्प करता है। उसके बाद है ADH. ADH is secreted by, मैंने आपको अभी बताया, पोस्टीरियर पिट्यूटरी। अगर प्रोड्यूस्ड पूछा जाए then it would be hypothalamus. उसके बाद है growth hormone is secreted by anterior pituitary. Melatonin is secreted by, melatonin एक ऐसा हार्मोन है जिसको वो जो पीनियल ग्लैंड उसको सिक्रीट करता है, और ये तरह से ये क्या करता है, हमारे जो सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टरिस्टिक्स हैं उनमें है, उनको लाने में हेल्प करता है। और ये डार्क, जब हम अंधेरे में होते हैं तब ज़्यादा सिक्रीट होता है। अब बात आती है मास्टर ग्लैंड किसे कहा जाता है। तो मास्टर ग्लैंड कहा जाता है पिट्यूटरी को, क्योंकि ये क्या करता है, बाकी जितने भी और ग्लैंड हैं सबकी एक्टिविटी को ये कंट्रोल करता है। जैसे कैसे, जैसे ये ग्रोथ हार्मोन क्रिएट करेगा जो बाकी सब बॉडी के पार्ट्स पे एक्ट करेंगे, तो ये एक हिसाब से मास्टर हो गया, ये बाकी सब ग्लैंड्स को स्टिमुलेट करता है।
उसके बाद है मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड। अब मास्टर ग्लैंड का भी मास्टर कौन है? That is hypothalamus. इसके अलावा जो मैंने इस वीडियो में इंक्लूड नहीं की हैं चीज़ें वो मैं आपको बता देती हूँ। आपने क्या करना है, एक बार कौन सा ग्लैंड कौन से हार्मोन को सिक्रीट करता है, फॉर एग्जांपल थायरॉक्सिन, या थायरॉक्सिन कहाँ से, टी थ्री टी फोर कहाँ से सिक्रीट होते हैं, कैल्सीटोनिन, पैराथॉर्मोन और इनके फंक्शंस आप एक बार उनसे गो थ्रू हो जाइए, क्योंकि इस वीडियो में इंक्लूड कर पाना इतना पॉसिबल नहीं था। तो आप Anatomy की कोई भी standard book, even Ross and Wilson, उसमें काफ़ी अच्छा दिया है ये टॉपिक, तो आप उसको, उसको जाके पढ़ सकते हैं, you will get to know. और अगर आपको और ज़्यादा और कोई बुक फॉलो करने की मेरे अकॉर्डिंग तो ज़रूरत नहीं है, रॉस एंड विल्सन ठीक है इस टॉपिक के लिए। अब हम बात करते हैं नर्वस सिस्टम की। तो ability of neuron to initiate nerve impulses, neuron की जो एबिलिटी है, प्रॉपर्टी है नर्व इम्पल्सेस को इनिशिएट करने की, that is known as excitability. जो हार्ट की एबिलिटी है खुद से ही बीट को इनिशिएट करने की, हार्ट बीट को इनिशिएट करने की, that is known as autorhythmicity. Confuse नहीं होना है, ना ही हार्ट के केस में आप एक्साइटेबिलिटी कर दो तो that would be wrong. उसके बाद है the place where one nerve impulses passes from one neuron to other, वो प्लेस जहाँ पे एक न्यूरॉन दूसरे, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में नर्व इम्पल्स ट्रांसमिट होती है, उसको कहा जाता है साइनैप्स। उसके बाद तीसरा है इफेरेंट न्यूरॉन क्या होता है, तो इफेरेंट न्यूरॉन वो होता है जो नर्व इम्पल्स को ब्रेन से लेके आता है बॉडी पार्ट्स तक, तो वो होता है मोटर न्यूरॉन। जो लेके जाता है वो होता है सेंसरी, उसको कहा जाता है एफेरेंट। अब आपको एक एडिशनल चीज़ इसमें क्या करनी है कि जो क्रेनियल नर्व्स हैं उनमें कौन सी सेंसरी है, कौन सी मोटर है, वो आपको पढ़ना पड़ेगा। उसके लिए मैंने पहले से दो वीडियोस अपलोड की हैं कि क्रेनियल नर्व्स के नाम कैसे याद करने हैं और उनका नेचर कैसे याद करना है। तो you can go down and, uh, playlist में आप जो ट्रिक्स एंड निमोनिक्स करके प्लेलिस्ट है वहाँ पे आप उन वीडियोस को चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है tissue layer surrounding both brain and spinal cord. तो कौन सी लेयर है जो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों को कवर करती है, that is meninges बोलते हैं। अब क्या होता है कि क्वेश्चन एक तर, और तरीका है इसको कैसे पूछा जाता है, उसमें पूछा जाता है मेनिंजेस कवर, फिर ऑप्शन होती है ब्रेन, फिर होती है स्पाइनल कॉर्ड, फिर होता है both brain and spinal cord, और फिर होता है नन या कुछ और। तो क्या होता है कि कुछ लोग फटाफट से क्वेश्चन देखते हैं और कॉन्फिडेंस में आके ब्रेन टिक कर देते हैं, तो ऐसा नहीं है, मेनिंजेस दोनों को कवर करती हैं, both brain and spinal cord. उसके बाद है मेनिंजेस होती कितनी हैं, होती हैं तीन। बाहर से अगर अंदर की तरफ चलें तो सबसे पहले होती है ड्यूरा मैटर, फिर होती है आर्केनॉइड मैटर और फिर होती है पाया मैटर। अगर अंदर से बाहर चलें तो उल्टा हो जाएगा, पहले पाया होएगी, उसके बाद arachnoid mater and then dura mater. उसके बाद है ड्यूरा मैटर और आर्केनॉइड मैटर के बीच का जो स्पेस है तो उसको कहा जाता है सब ड्यूरल स्पेस।
और आर्केनॉइड मैटर और पाया मैटर के बीच का जो स्पेस है उसको कहा जाता है सब आर्केनॉइड स्पेस। ये आपसे पूछा जा सकता है, you can remember it. अगला है वेंट्रिकल्स कितने होते हैं ब्रेन में? चार होते हैं। सी एस एफ स्क्रीट कौन करता है? कोरोइड प्लेक्सस स्क्रीट करता है। और सी एस एफ को एब्जॉर्ब कौन करता है? That is arachnoid villi. उसके बाद है जो नेक्स्ट, वो है कार्डियोवेस्कुलर। तो कार्डियोवेस्कुलर में सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है कार्डियक आउटपुट। अब कार्डियक आउटपुट होती क्या है कि एक मिनट में हमारा हार्ट जो है वो कितना ब्लड इजेक्ट कर रहा है एक मिनट में, उसको कहते हैं कार्डियक आउटपुट। तो कार्डियक आउटपुट हम निकालते कैसे हैं? वो हम निकालते हैं stroke volume multiply by heart rate. अब क्या है कि स्ट्रोक वॉल्यूम क्या चीज़ है? स्ट्रोक वॉल्यूम का मतलब है कि एक कार्डियक साइकिल के दौरान हमारा हार्ट कितना अमाउंट ऑफ ब्लड इजेक्ट कर ला, कर रहा है। जब उसको हम हार्ट रेट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, एक मिनट में हार्ट कितनी बार बीट करता है, तो ऑफकोर्स डेफिनेट सी बात है कि वो कार्डियक आउटपुट दे देगा हमें। अब स्ट्रोक वॉल्यूम मैंने यहाँ लिख रखा है, amount of blood ejected from heart with each cardiac cycle. इसके साथ ही आपको पता होना चाहिए कि कार्डियक साइकिल कितने टाइम की होती है, तो ज़ीरो पॉइंट एट सेकेंड की होती है हमारी कार्डियक साइकिल। उसके बाद है नॉर्मल स्ट्रोक वॉल्यूम कितना है, तो नॉर्मल स्ट्रोक वॉल्यूम है सेवेंटी एम एल। उसके बाद है नॉर्मल कार्डियक आउटपुट कितनी है, तो फाइव लीटर पर मिनट होती है ये। उसके बाद है मैप, बहुत इंपॉर्टेंट है एम एस सी एंट्रेंस जो है वेरियस स्टेट के, जैसे कि बहुत सारे एम एस सी एंट्रेंसेस में, एम एस सी क्या बाकी चीज़ों में भी, बाकी एग्जाम्स में मैंने ये क्वेश्चन देखा है। मीन आर्टीरियल प्रेशर कैसे निकालते हैं? अभी जो नॉर्सेट का एग्ज़ाम हुआ था उसकी जो सेकंड शिफ्ट थी उसमें ये क्वेश्चन था, आपको सिस्टोलिक बीपी और डायस्टोलिक बीपी बताया हुआ था और आपको उसका मैप कैलकुलेट करना था। तो उसके लिए दो फॉर्मूले हैं, बट बेसिकली जो मुझे इजी लगता है मैं यही यूज़ करती हूँ। आपने क्या करना है, सिस्टोलिक बीपी लेना है plus two into diastolic BP upon three. इस फॉर्मूले से आपके पास कोई भी वैल्यूज़ दी हैं आप निकाल सकते हैं मैप।
बाद जो नेक्स्ट चीज़ आती है पेस मेकर ऑफ हार्ट। तो सबको ही पता है कि पेस मेकर जहाँ से हार्ट बीट इनिशिएट होती है that is S A node. और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हार्ट ऑफ हार्ट किसको कहा जाता है, तो एस ए नोड को कहा जाता है heart of heart. The layer that line the valve of heart. तो हार्ट की तीन लेयर्स होती हैं, एंडोकार्डियम, मायोकार्डियम एंड पेरिकार्डियम। जो मायोकार्डियम है वो कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करता है because it's a, वो है मसल लेयर और मिडल है वो, तो वो एंड जो सबसे अंदर वाली लेयर है ऑफकोर्स वही जो है कवर करेगी वॉल्व्स को, तो उसको कहा जाता है endocardium. The artery that carries deoxygenated blood, कौन सी ऐसी आर्टरी है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, that is pulmonary artery. और कौन सी वेन है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, that is pulmonary vein. Lub sound और डब साउंड आपको पता है दो साउंड होती हैं हार्ट की, वो कब कब प्रोड्यूस होती हैं? तो लब साउंड तब प्रोड्यूस होती है जब हार्ट दोनों एट्रिया में से वेंट्रिकल्स में जाता है, यानी कि जो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व्स हैं वो जब क्लोज होती हैं, एवी वॉल्व्स, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व्स जो हैं वो क्लोज जब होती हैं तो उनके क्लोज होने की जो साउंड है that is known as lub sound. इसको एस वन भी कहा जाता है।
अब नेक्स्ट है डब साउंड कब प्रोड्यूस होती है, तो डब साउंड को कहा जाता है एस टू, और ये तब प्रोड्यूस होती है जब लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड क्या है वो अयोटा में जाता है थ्रू अयोटिक वॉल्व, और जो हमारा राइट वेंट्रिकल है उससे ब्लड लंग में जाता है थ्रू पल्मोनरी आर्टरी। तो जो अयोटिक वॉल्व और पल्मोनिक वॉल्व है उन दोनों के जो क्लोज होने की साउंड है that is known as dub sound. कई बार क्या होता है कि अयोटिक वॉल्व और पल्मोनिक वॉल्व एक साथ क्लोज नहीं होती, उसमें स्प्लिटिंग हो जाती है, तो उस कंडी वो एक प्रॉब्लम है जिसको कहा जाता है splitting of S two sound. उसमें दो अलग अलग आवाज़ें सुनाई देती हैं। नेक्स्ट है लार्जेस्ट वेन अगर ह्यूमन बॉडी की पूछा जाए that is inferior vena cava, और अगर आपसे पूछा जाए longest vein that is great saphenous vein. तो बाइल कौन बनाता है? बाइल में बच्चे कंफ्यूज होते हैं, वो गॉल ब्लैडर कर देते हैं इसमें, पर बाइल को बनाता है लीवर, उसको स्टोर करके रखता है हमारा गॉल ब्लैडर, उसको रिलीज करता है गॉल ब्लैडर, उसको कॉन्सेंट्रेट अप कर देता है गॉल ब्लैडर, लेकिन बनाना है अगर तो वो लीवर करता है। ओइसोफेगस के अपर स्फिंक्टर को क्या कहते हैं? उसको कहा जाता है अपर इसोफेजियल स्फिंक्टर या फिर cardiac sphincter. Lower oesophageal sphincter को लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर या फिर पाइलोरिक स्फिंक्टर। अब आगे है कि स्टमक जो है वो किस अल्फ़ाबेट की शेप को रिजेंबल करता है, तो इट रिजेंबल जे शेप। उसके बाद है थ्री रीजंस कौन कौन से हैं स्टमक के, तो फंडस, बॉडी और एंट्रम है। इंट्रिंसिक फैक्टर को कौन प्रोड्यूस करता है? अगेन ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पेराइटल सेल्स प्रोड्यूस करते हैं इंट्रिंसिक फैक्टर को, और इंट्रिंसिक फैक्टर काम क्या करता है मैंने लिखा है आगे। Intrinsic factor is essential for the absorption of vitamin B twelve. उसके बाद है पीएच, बाइल की, बाइल एक बेसिक जो है वो बेसिक उसका पीएच होता है, लेकिन अगर गैस्ट्रिक कंटेंट है उनमें एचसीएल है डेफिनेटली वो एसिडिक होएंगे। उसके बाद है बाइल क्या काम करता है, तो वो डाइजेशन ऑफ फैट्स में हेल्प करता है। कफर सेल्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं? लीवर में प्रेजेंट होते हैं, और काम क्या करते हैं, ये क्वेश्चन भी बहुत बार आता है, कफर सेल का काम क्या है, तो ऑप्शन में होता है डाइजेशन करते हैं, digestion of carbohydrate, digestion of fat, digestion of vitamin, but actual में इनका क्या होता है, ये फेगो फैगोसिटिक हैं, यानी कि जो भी फॉरेन बॉडीज़ होंगी उनको एनगल्फ करने में हेल्प करते हैं। उसके बाद है largest internal organ of the body, मैंने आपको बताया कि वो है लीवर। अगर सिंपली पूछा है largest organ then it would be skin, अगर पूछा है लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन या फिर पूछा है largest gland then it would be liver. Number of lobes in liver, तो चार लोब होती हैं लीवर की, four. Muscle layer of stomach, वैसे तो स्टमक की चार लेयर्स हैं, अगर मसल लेयर नहीं बता रही मैं, ऐसे बता रही हूँ mucosa, sub mucosa, muscularis and serosa, वैसे तो चार लेयर्स हैं।
पर जो आपसे पूछा है मसल लेयर, जो मस्कुलरिस लेयर है वो है मसल लेयर, तो उसके भी आगे तीन पार्ट होते हैं, उसमें भी तीन तरह की मसल्स होती हैं, लॉन्गिट्यूडनल मसल, ऑब्लिक मसल और longitudinal, oblique and circular muscles. तो इस हिसाब से मसल लेयर होगी तीन, या ओवरऑल लेयर पूछा जाए then it would be four. उसके बाद है पेपिले, यानी कि टेस्ट बड कौन कौन से पाए जाते हैं, तो वो है वेलेट, फिलीफॉर्म और फंजाईफॉर्म। जो लार्जेस्ट साइज है वो है वेलेट पेपिला। अच्छा, उसके बाद है ब्रेकिंग की स्पेलिंग यहाँ पे गलत लिखा है मैंने, Process of breaking, you all know कि क्या स्पेलिंग होते हैं ब्रेकिंग के। Process of breaking down of larger molecules into smaller ones, उसको कहा जाता है कैटाबॉलिज्म। स्मॉलर मॉलिक्यूल से लार्जर मॉलिक्यूल बनाने को कहा जाता है एनाबॉलिज्म, और कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म दोनों की प्रोसेस को मिला के बनता है मेटाबॉलिज्म।
रेस्पिरेटरी, तो space between two lungs mediastinum, lungs के आउटर कवरिंग प्लूरा, प्लूरा दो टाइप की होती है, visceral pleura and parietal pleura. Visceral pleura और पेराइटल प्लूरा के बीच का जो स्पेस है that is pleural space. वहाँ पे ten to fifteen amount M L का जो फ्लूइड है वो नॉर्मली प्रेजेंट होता है, अगर ज़्यादा हो जाए तो it will lead to pleural effusion. उसके बाद है मसल यूज्ड इन रेस्पिरेशन, तो मसल जो यूज़ होती हैं that is intercostal muscles जो कि रिब्स के बीच में होती हैं। और कई बार क्या होता है, कई हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं जैसे कि डायबिटिक कीटोएसिडोसिस है जिसमें भी लेबर्ड ब्रीदिंग होती है, तो कई बार पर्सन एक्स्ट्रा मसल जो एसेसरी मसल्स हैं जो कि नॉर्मली यूज़ नहीं होती उनको भी यूज़ करता है। तो जो एसेसरी मसल्स हैं उसमें अगर पूछा जाए that is sternocleidomastoid muscle. उसके बाद है amount of air passing in and out of lungs with each breath, वो है टाइडल वॉल्यूम, लगभग 500 एम एल होती है। जो सांस ले रहे हैं और बाहर छोड़ रहे हैं that is both combine inspiration and expiration, both combine tidal volume. उसके बाद है organ which separate thoracic cavity from abdominal cavity, तो डायाफ्राम वो ऑर्गन है जो थोरेसिक कैविटी को अलग करता है abdominal cavity. Skeletal system, total bones कितनी होती हैं? 206। स्टर्नम किस तरह की बोन है? फ्लैट बोन है। ऑप्शन में आ सकता है long bone, irregular bone, sesamoid bone, तो स्टर्नम एक फ्लैट बोन है। नेक्स्ट है बोन फॉर्मिंग सेल्स को क्या कहा जाता है? जो बोन सेल्स को बनाते हैं वो है ओस्टियोब्लास्ट्स, और जो डिस्ट्रॉय करते हैं that is osteoclast. और वैसे ही बोन सेल को क्या बोलते हैं? ओस्टियोसाइट। जो वर्टिब्रल कॉलम की जो फर्स्ट बोन है यानी कि सी वन जो है सर्वाइकल वन, उसका नाम है एटलस, सी टू का नाम है एक्सिस। चीक बोन को क्या बोलते हैं? जाइगोमेटिक बोन। कौन सी ऐसी बोन है स्कल की जो सिर्फ वही बोन मूव होती है? That is mandible. Lower jaw की ये बोन है, आपको पता ही है। अपर जॉ की जो बोन है उसको कहा जाता है मैक्सिला।
उसके बाद है नंबर ऑफ सर्वाइकल वर्टिब्रा कितने हैं, तो वो जो है टोटल वो सात हैं। उसके बाद थोरेसिक वर्टिब्रा बारह हैं, लंबर वर्टिब्रा पाँच हैं, सेक्रम जो है वो फाइव फ्यूज्ड बोन्स होती हैं, five fuse to one I think, एक बन जाती है बाद में। और जो कॉकिक्स है फोर फ्यूज टू वन, मतलब चार से एक बन जाती है। कॉलर बोन कहा जाता है क्लेविकल को, और दूसरा नाम है इसका ब्यूटी बोन, ब्यूटी बोन भी इसको बोलते हैं। उसके बाद है नी कैप, उसको वो पटेला को कहा जाता है। और जैसे कि मैंने पीछे बताया कि पूछ लेते हैं which bone is सीजामॉइड, तो पटेला जो है वो एक सीजामॉइड बोन है। उसके बाद है लार्जेस्ट जॉइंट ऑफ बॉडी, तो अगेन पटेला। उसके बाद है शिन बोन किसको कहा जाता है, वो कहा जाता है टीबिया को। उसके बाद है नंबर ऑफ फ्लोटिंग रिब्स कौन सी हैं, तो total twelve pairs of ribs हैं, चौबीस हैं मतलब कि टोटल बारह पेयर यानी कि चौबीस। उसमें से शुरू की सात जो हैं वो एग्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहा, या फिर सात या आठ, तो ये आपने चेक करना है कि ट्रू रिब्स कौन से पेयर्स को कहा जाता है, फॉल्स रिब किसको कहा जाता है और फ्लोटिंग रिब्स किसको कहा जाता है। फ्लोटिंग तो मैंने यहाँ पे लिखा है टू पेयर्स, पर ये मैं चेक करना भूल गई और अभी मुझे याद भी नहीं आ रहा है। और एक और एडिशनल मैं ऐसे आपके लिए इंटरेस्टिंग पॉइंट बता देती हूँ कि जो जापानीज़ लोग होते हैं उनमें मोस्ट ऑफ the Japanese लोगों में फ्लोटिंग रिब्स एबसेंट होते हैं, यानी कि उनमें सिर्फ टेन पेयर्स ही प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद है number of muscles in the body, तो six hundred and thirty nine muscles हैं, दो सौ छः हड्डियाँ हैं और six hundred and thirty nine muscles हैं।
है यूरिनरी सिस्टम, जेनिटो यूरिनरी सिस्टम, तो इसमें है फंक्शनल यूनिट ऑफ किडनी, वो है nephron, you all know. Kidneys are present in, kidneys abdominal cavity में प्रेजेंट होते हैं, जो कि
लार्जेस्ट कैविटी है हमारी बॉडी की, लार्जेस्ट कैविटी। नेक्स्ट है रेनिन is secreted by, तो रेनिन एक तरह का हार्मोन है, renin is a hormone, okay. Renin को सिक्रीट करती हैं हमारी किडनीज और ये क्या करता है, बीपी को रेगुलेट करने में हेल्प हेल्प करता है रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम के थ्रू। नेक्स्ट है part of kidney which act as a receptacle for urine formation by kidneys is known as renal pelvis. ये आपको जब आप किडनी का स्ट्रक्चर अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कहाँ होता है रीनल पेल्विस। उसके बाद है नॉर्मल जीएफआर यानी कि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कितना है, ये पूछ लिया जाता है। One hundred twenty five M L upon per minute जो है ये होता है। पीएच ऑफ यूरिन कितनी है, पीएच ऑफ यूरिन जो है वो it varies, I am not remembering right now, I will let you know in the comment section और if you can check it yourself. उसके बाद है इरिथ्रोपोइटिन इज प्रोड्यूस्ड बाय, तो किडनीज प्रोड्यूस करती हैं और इरिथ्रोपोइटिन नाम से ही पता है कि ये क्या करता है, आरबीसीज की प्रोडक्शन में हेल्प करता है। उसके बाद है किडनीज कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड करती हैं, तो T twelve to L three ये एक्सटेंड करती हैं।
और उसके अलावा ये थी मेरी आज की वीडियो। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो कवर नहीं हुई हैं, जैसे कि सेंसरी सिस्टम अभी कवर नहीं हुआ है, बट अभी टाइम भी बहुत कम है आपके एग्ज़ाम के लिए, तो आई डोंट थिंक कि वो मैं उसके भी ऊपर मैं वीडियो बना सकती हूँ। बाकी एनालिटिकल एंड कम्युनिकेशन स्किल्स पे I will try to make a video, और स्किल्स का जो स्किल बेस्ड एम सी क्यू इसका पार्ट टू भी I am trying to prepare. So that's all about today's video. Do like, share and subscribe if you liked it, and thank you so much. Stay tuned.